Hello everyone, welcome to my foodie stop. आज मैं आपके साथ अपनी मदर इन लॉ की एक बहुत ही बेहतरीन और लाजवाब रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। तो आज हम बनाने जा रहे हैं Albele Kabab. ये जो Kabab है, इनका टेस्ट एकदम अलबेला और डिफरेंट है और ये बहुत जल्दी और बहुत आसानी से बन जाते हैं और इनका टेस्ट लाजवाब होता है और ये Kabab बच्चों को भी बहुत पसंद आते हैं। तो आइए इसको बनाना शुरू करते हैं और इसके लिए इंग्रेडिएंट्स नोट करते हैं। तो मैंने यहाँ पर लिया chicken का कीमा, लाल shimla mirch, प्याज, तेल Kabab को फ्राई करने के लिए, सुमैक पाउडर, काली मिर्च का पाउडर और नमक। सुमैक पाउडर आपको ग्रॉसरी स्टोर्स पर बाज़ार में बहुत आसानी से मिल जाएगा, क्योंकि आजकल हर तरह के स्पाइसेस बाज़ार में अवेलेबल हैं। इन केस आपको ये बाज़ार में नहीं मिलता है तो आप इसको ऑनलाइन भी मंगा सकते हैं, ऑनलाइन ये ईजीली मिल जाएगा आपको। मिडल ईस्ट की बहुत सारी रेसिपीज़ में सुमैक पाउडर का यूज़ होता है। आपने देखा होगा मैंने जो हुमुस की रेसिपी आपके साथ शेयर करी थी उसमें भी मैंने सुमैक पाउडर का यूज़ किया है। उसको मैंने ऊपर से स्प्रिंकल किया था हुमुस में। और इसका जो टेस्ट है वो हल्का सा खट्टा और नटी होता है और जब ये shimla mirch और प्याज के साथ मिक्स होता है तो उसका टेस्ट Kabab में बहुत ही बेहतरीन आता है। तो सबसे पहले हम shimla mirch और प्याज को बिल्कुल बारीक काट लेंगे। अगर आप चाहें तो नाइफ से भी इसको बिल्कुल बारीक काट सकते हैं। आ, मैं नाइफ से इतना बारीक इसको नहीं काट सकती तो मैंने यहाँ पर चॉपर का यूज़ किया है। तो चॉपर में मैंने प्याज और shimla mirch को रफली काट के डाल दिया है। अगर आपके पास फूड प्रोसेसर हो तो आप उसमें भी इसको बिल्कुल फाइन चॉप कर सकते हैं। तो अब मैं इसका ढक्कन लगा के इसको पुल करूँगी। जब इसको मैं पुल करूँगी तो इसके अंदर जो ब्लेड है वो मूव करेगा और इसके अंदर जो भी चीज़ है उसको बिल्कुल फाइन चॉप कर देगा। तो ये जो shimla mirch और प्याज है ये बिल्कुल फाइन चॉप हो जाएगी इसमें। और प्याज और shimla mirch को आपको पीसना नहीं है, अगर आप इसको पीस देंगे तो उसका फ्लेवर बिल्कुल अलग आएगा Kabab में फिर। तो अब मैंने इसका ढक्कन खोल के इसकी वॉल्स को स्क्रेप कर दिया है और एक बार मैं इसको और चला दूंगी। और अब फिर से चेक कर लेते हैं इसको। तो ये देखिए बिल्कुल फाइन चॉप हो चुका है। बस इसी तरह का हमें चाहिए था ये मिक्सचर। तो अब बस ये बिल्कुल तैयार है। ये देखिए आप पास से भी देख सकते हैं बिल्कुल फाइन हमने इसको चॉप किया है। तो अब मैंने कीमे को एक बड़े बोल में डाल दिया है और अब इसमें ये जो मिक्सचर है इसको डाल दूंगी मैं। अब इसमें डालेंगे काली मिर्च का पाउडर, सुमैक पाउडर और नमक। मेरे बच्चों को ये Kabab बहुत पसंद है, इसलिए मैंने इसमें काली मिर्च का पाउडर कम डाला है। अगर आप चाहें तो इसको बढ़ा भी सकते हैं और आप नमक भी अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें डाल सकते हैं। अब इसको हम मिक्स कर लेंगे। इसको आपको चार से पाँच मिनट तक अच्छे से मिलाना है ताकि सारी चीज़ें अच्छे से chicken के कीमे में मिक्स हो जाएं।
तो इसको मैंने मिक्स कर लिया। अब मैं इसको ढककर ट्वेंटी मिनट्स के लिए फ्रिज में रख दूँगी मैरिनेट होने के लिए। तो ट्वेंटी मिनट्स हो चुके हैं और chicken का कीमा मैरिनेट हो चुका है। अब हम Kabab फ्राई करेंगे। तो मैंने पैन में तीन टेबलस्पून तेल गरम करने के लिए रखा है और स्टोव को मैंने मीडियम फ्लेम पर रखा हुआ है और हाथों पर मैंने थोड़ा सा ऑयल लगाया है ताकि ये मिक्सचर हाथ पर चिपके ना, और थोड़ा सा मिक्सचर हाथ में लेके इस तरह से मैंने टिकिया बना लिए। और छोटे छोटे Kabab आपको इसके बनाने हैं ताकि वो अंदर तक अच्छे से सिकें और जल्दी बन के तैयार हो जाएँ। तो एक एक करके मैं छोटे छोटे Kabab बनाकर पैन में रखती जाऊँगी। तो मैंने पाँच Kabab पैन में रखे हैं फ्राई होने के लिए। अब मीडियम फ्लेम पर हम इसको तीन से चार मिनट तक फ्राई होने देंगे। स्टोव की फ्लेम को मीडियम ही रखिएगा। अगर आप इसको हाई कर देंगे तो ये बाहर से जल जाएँगे और अंदर से अच्छे से सिकेंगे नहीं। तो अब मैंने इनको पलट दिया है, बहुत अच्छा सा गोल्डन कलर आ चुका है। अब दूसरी साइड से भी हम इनको तीन से चार मिनट तक फ्राई होने देंगे। तो एक बैच को फ्राई होने में आठ से दस मिनट लग जाएँगे। तो दूसरी तरफ़ से भी खूब अच्छे से फ्राई हो चुके हैं Kabab, खूब अच्छा गोल्डन कलर आ चुका है। तो अब बस हमारे Kabab रेडी हैं, अब हम इनको प्लेट में निकालेंगे। और पैन पर आप जो ये कलर देख रहे हैं, ये जो हमने इसमें रेड Capsicum डाली है, उसका कलर निकला है। ये पैन जला नहीं है बिल्कुल भी। आप इसको थोड़ा सा पानी से रिंस करेंगे तो ये आराम से क्लीन हो जाएगा। तो अब इसमें जो ऑयल है, इसको मैं एक छोटी कटोरी में निकाल लूँगी क्योंकि इस ऑयल में बहुत फ्लेवर है, इसको हम नेक्स्ट बैच में यूज़ करेंगे। और ये जो पैन है, इसको मैं थोड़ा सा रिंस करके ले आऊँगी। तो पैन को मैंने थोड़ा सा धो लिया है और मैंने स्टोव पर फिर से पैन को चढ़ा दिया और जो वो लेफ्ट ओवर तेल था वो मैंने इसमें डाला है और दो टेबल स्पून तेल और डाला है और अगला बैच Kabab का इसमें रख दिया मैंने फ्राई होने के लिए। और इसको भी मैंने फ्राई कर लिया है। तो Kabab मेरे फ्राई होके तैयार हैं और जितने Kabab आप प्लेट में देख रहे हैं उतने नहीं बने थे। एटीन Kabab टोटल बन के तैयार हुए थे, लेकिन मेरे बच्चे लेके चले गए थे, इसलिए मैंने आपको पूरे Kabab नहीं दिखाए प्लेट में। और मैंने इनको सर्व किया है green chilli sauce के साथ और गर्मा गर्म paratha मैंने इसके साथ बनाया है। ये जो green chilli sauce है, इसके साथ ये Kabab लाजवाब लगते हैं। और ये रेसिपी मेरे चैनल पर है green chilli sauce की, आप उसको चेक कर सकते हैं। बहुत ही बेहतरीन जो sauce है वो बन के तैयार होता है और बहुत आसानी से बन जाता है। तो ये Kabab की रेसिपी आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको ये बहुत पसंद आएगी। मेरे बच्चों को तो ये Kabab ऐसे ही पसंद है, उनको इसके साथ किसी भी केचप की या sauce की या डिप की ज़रूरत नहीं होती, वो इसको ऐसे ही खाते हैं। और पराठों का तो वो लोग वेट ही नहीं करते हैं, उनको ये Kabab इतने ज़्यादा पसंद हैं। तो आप भी इस Kabab को एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, आपके बच्चों को भी ये पसंद आएँगे और आपके मेहमानों को भी ये पसंद आएँगे। और अगर आपके मेहमान इसकी रेसिपी आपसे मांगे तो आप हमारा वीडियो उनके साथ ज़रूर शेयर करिएगा। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको एक थम्स अप दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you so much for watching my video. Take care, bye.